जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, एक तरफ जहां पे फ्रांस और उसके बाद यूरोपियन यूनियन के तरफ से पाकिस्तान को बड़ा झटका दिया गया और पाकिस्तान उससे फिलहाल उभर भी नहीं पाया, वहीं पे अब इस लिस्ट में ईरान का नाम भी शामिल हो गया है। मतलब दोस्तों, ईरान के तरफ से भी पाकिस्तान को हाल ही में एक बहुत बड़ा झटका दिया गया, जो कि ईरान इंडिया के रिलेशनशिप को लेके था और साथ में चाबहार पोर्ट को लेके भी था। दोस्तों, सुनने को आ रहा है कि ईरान द्वारा भारत को चाबहार पोर्ट का इस्तेमाल और पोर्ट से लग के जो रेलवे प्रोजेक्ट हो रहा है उसमें भागीदारी करने का फिर से बात कहा गया है। इवन भारत को इस पोर्ट और रेलवे का इस्तेमाल सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान तक पहुंचने के लिए रास्ता के तहत करने देने का बात भी कहा गया है। पर दोस्तों, ये पाकिस्तान के लिए झटका इसीलिए भी है क्योंकि कुछ महीने पहले जब सुनने को आ रहा था कि चाइना और ईरान के बीच में 400 बिलियन डॉलर का एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक डील हुआ है और उसके बाद ईरान अब भारत के साथ नहीं बल्कि चाइना के साथ जाएगा, तो पूरा पाकिस्तान के अंदर खुशियों का लहर बह गया था। उस समय पाकिस्तानी मीडिया में तो बढ़ चढ़ के ये भी कहा गया कि ईरान द्वारा पाकिस्तान के कहने पे इंडिया को चाबहार पोर्ट से बाहर निकाल के वहां पे चाइना को लाया गया। पर अब खबर खुल के ये भी आगे आ रहा है कि ईरान इंडिया को कभी चाबहार पोर्ट से बाहर निकाला नहीं, बल्कि चाबहार पोर्ट से बनने वाला जो रेलवे प्रोजेक्ट था उसमें ही सिर्फ अपने ही बलबूते पे आगे बढ़ने का बात कहा गया था। पर दोस्तों, चाबहार पोर्ट से लेके जायदान तक जो रेलवे लाइन बिछाया जाना है उसमें अब भारत भी भागीदार होगा और इंडिया के state own India railway construction limited के हिस्सेदारी भी रहेगा। पर अब सवाल ये उठता है कि जब ईरान और चाइना के बीच में 400 बिलियन डॉलर का एक बहुत बड़ा डील होने वाला था, तो फिर क्यों ईरान चाबहार पोर्ट के लिए भारत को ही सबसे भरोसेमंद साथी मान रहा है और ऐसा क्या हुआ जो ईरान चाइना के साथ नहीं बल्कि इंडिया के साथ आगे बढ़ रहा है? दोस्तों, इन सवालों का जवाब पाकिस्तानी मीडिया में ही हाल ही में दिया गया था, जब पाकिस्तान के कुछ एंकरों द्वारा खुलासा किया गया कि हाल ही में जो इंडिया के एक डेलीगेशन ईरान के विजिट में गए थे और इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर रशिया से लौटते वक्त ईरान होके भारत आए थे, तब असल में ईरान के कहने पे ही इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर और डेलीगेशन ईरान पहुंचे थे। इवन उनके द्वारा यह भी खुलासा किया गया कि ईरान चाइना को इतना तवज्जो इसलिए भी नहीं दे रहा है कि उन्हें पता है कि चाइना किस तरीके का डोमिनेटिंग नेचर रखता है और जब भी किसी देश के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है तो उस देश के इंटरनल और एक्सटर्नल पॉलिसियों के ऊपर किस तरीके से हावी होने का कोशिश करता है। एग्जाम्पल के रूप में पाकिस्तान को ही देख ले, जहां पे चाइना इन्वेस्टमेंट करने के बाद पाकिस्तान को अपना पालतू और खुद को मालिक का दर्जा दे चुका है। दोस्तों, चाइना का नेचर है दूसरे देशों को कर्जा देके उन देशों के ऊपर कब्जा करना, जबकि पाकिस्तान जैसे देशों का नेचर पैसों के बदले गुलामी करना है। पहले अमेरिका के गुलामी और अब चाइना के गुलामी। पर ईरान जैसे देशों को अगर देखें तो ये ना कभी किसी का गुलाम थे और ना ही आने वाले समय में कभी किसी का गुलाम बनने वाले हैं। ईरान हमेशा से ही किसी के अधीन रहना नहीं चाहता है और जब से ईरान में रेवोल्यूशन आया है तब से तो ईरान के अंदर अलग तरह के ही नियम चलता है और इसी वजह से ईरान के लोग और ईरान के शासकों के अंदर चाइना को लेकर कई सारे सवाले हैं और साथ में कई सारे आशंकाएं भी है। और दोस्तों, इसीलिए चाइना को बैलेंस करने के लिए ईरान द्वारा भारत के साथ भी प्रोजेक्टों में आगे बढ़ा जा रहा है ताकि भारत के साथ दोस्त भी बरकरार रहे और चाइना के डोमिनेटिंग फैक्टर को ईरान काउंटर भी कर पाए। दोस्तों, ईरान के इस तरीके के डिसीजन के बाद पूरा का पूरा पाकिस्तान में मातम फैला हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान अब तक सोच रहा था कि चाइना द्वारा ईरान के चाबहार पोर्ट के ऊपर अपना दबदबा बना लिया जाएगा, जिससे इंडिया को इससे बाहर रखना संभव हो पाएगा। पर ईरान के साथ मिलकर अब चाबहार पोर्ट को इंडिया खाली डेवलप नहीं करेगा, बल्कि इसका इस्तेमाल करके इंडिया अपना सामानों को सेंट्रल एशिया, अफगानिस्तान और अन्य देशों तक पहुंचाएगा, जिससे ईरान और भारत के रिश्ता भी मजबूत होगा, साथ ही साथ इंडिया की इकोनॉमिकल ग्रोथ में भी मजबूती हासिल होगा। इवन दोस्तों इससे इंडिया आसानी से चाइना के सीपैक जो ऑलरेडी फेल हो चुका है और पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट जो सालों से बन रहा है लेकिन बन ही नहीं पाया, उसे भी काउंटर कर लेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।